परिचाए चात्रो इन समीकरणों को देखो ये समीकरण किस प्रकार के हैं? सर ये रेखिक समीकरण है? बहुत अच्छा और ये समीकरण किस प्रकार के हैं? ये अभी एक रेखिक समीकरण है सर? तुम सही हो राहुल ये भी रेखिक समीकरण ही है लेकिन इसमें दो चर हैं अताह ये दो चरों वाला रेखिक समीकरण है आज मैं तुम्हें दो चरों वाले रेखिक समीकरण युग्म के बारे में बताऊंगा उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे दो जरों वाले रैकिक समीकरण युग्म को समझना ग्राफिय विधी का वर्णन करना रैकिक समीकरणों के युग्म के हलकी बीज गणितिय विधी बताना प्रतिस्थापन विधी का वर्णन करना विलोपन विधी का वर्णन करना वज्र गुणन विधी का वर्णन करना और दो जरों के रैकिक समीकरणों के युग्म में बदले जा सकने वाले समीकरण का वर्णन करना दो जरों में रैकिक समीकरण युग्म वे समीकरण जो दो चरों के प्रयोग से लिखे जाते हैं, उन्हें दो चरों का रेखिक समीकरण युग्म कहते हैं। दो चरों X और Y के रेखिक समीकरण युग्म का सामाने रूप निम्न है। A1X जमा B1Y जमा C1 बराबर 0 जहां A1, B1, C1, A2, B2, C2 सभी वास्तविक संख्याएं हैं। और A1 वर्ग जमा B1 वर्ग 0 के पराबर नहीं है। उधारण 4X घटा 5Y घटा 6 बराबर 0 और 8X जमा Y जमा 4 बराबर 0 ने। X जमा Y बराबर 12 और 7 बराबर Y। ग्राफ ये विधी 1 का आश्रित युग्म कहते हैं। रैकिक समीकरणों का आश्रित युग्म सदेव संगत होता है। दोचरों के रैकिक समीकरण युग्म का आलेक दो रेखाओं द्वारा निरूपित होता है। यदि रैकाएं एक बिंदू पर प्रतिछेद करती हैं तो वह बिंदू समीकरण युग्म का अद्वित ये हाल होता है। इस इस्तिती में समीकरण युग्म संगत होते हैं। और सबसे आخرी है कि यदि रैकाएं समानतर हैं तो समीकरण का कोई हल नहीं होता। इस इस्थिति में समीकरण युक्म असंगत होता है। ग्राफिये विधी भाग दो यदि रहकिक समीकरणों का युक्म A1, X जमा B1, Y जमा C1 बड़ाबर शूने और A2, X जमा B2, Y जमा C2 बड़ाबर शूने दिया है तो निम्निलिखित इस्थिति प्रस्तुत हो सकती है। एक, A1 बटे A2 बड़ाबर नहीं है, B1 बटे B2 के। इस इस्थिति में रहकिक समीकरण युक्म संगत होता है। इस्थिति 2, A1 बटे A2 बड़ाबर है, B1 बटे B2 बड़ाबर नहीं है, C1 बटे C2 के। इस इस्थिति में रहकिक समीकरण युक्म असंगत होता है। इस्थिति 3, A1 बटे A2 बड़ाबर है, B1 बटे B2 बड़ाबर है, C1 बटे C2 के। इस इस्थिति में रहकिक समीकरण युक्म संगत और आश्रित होता है। उधारण इन अनुपातों की तुल्ला करने पर ग्यात कीजे कि यदि रेखाएं एक बिंदू पर प्रतिछेत करने वाले रहकिक समीकरण युक्म को निरुपित करती हैं, तो वे समानतर होंगी या संपाती होंगी। पांच एक्स घटा चार वाई जमा आठ बराबर शूने, साथ एक्स जमा छे वाई घटा नौ बराबर शूने। पहले हम क्यात करेंगे ए एक बटे ए दो, बी एक बटे बी दो और सी एक बटे सी दो, फिर उनकी तुल्ला करेंगे। अता हमें निम्न हल प्राब्द होंगे। जैसा कि हम देख सकते हैं कि ए एक बटे ए दो बराबर नहीं है, भी एक बटे बी दो के। अता रेखाएं परस पर प्रतिछेत करेंगी। एक रैकिक समिकरण युगम को हल करने की बीजगनितिये विथी। अता हम बीजगनितिये विधी का परयोग करते हैं। बीजगनितिये विधियां तीन प्रकार की होती हैं। प्रतिस्थापन विधी में हम एक समीकरण जिसे आप चिनना चाहें, उसको एक चर जिसे आप चिनना चाहें, उसके लिए हल करके इसका मान दूसरे समीकरण में चैनीत चर के मान के लिए प्रतिस्थापित कर देते हैं, फिर आप पहला समीकरण पुना हल कर लेते हैं. आईए एक उधारण हल करें. X जमावाई बराबर 20. X घटावाई बराबर 10. चरण एक. आपके पास दो समीकरण हैं. पहला या दूसरा कोई समीकरण चुन लीजिए और इसे X या Y के लिए हल कीजिए. आईए X घटावाई बराबर 10 चुनें और इसे X के लिए हल करें. दोनों पक्षों में Y चोड़ने पर हमें X बराबर 10 जमावाई प्राप्थ होता है. चरण तो. अब सबसे उपर के समीकरण में X का मान रखें. X जमावाई बराबर 20 का प्रयोग करके X को हटा दीजिए. और 10 जमावाई लिखें. हमें 10 जमावाई बराबर 20 प्राप्थ होगा. दोनों पक्षों में से 10 घटाने पर हमें 2Y बराबर 10 प्राप्थ होगा. अब दोनों पक्षों को 2 से विभाजित करने पर हमें Y बराबर 5 प्राप्थ होगा. अब हमारे पास Y का मान है. अब हम इस मान को किसी भी समिकरण में रखकर X का मान ग्यात कर सकते हैं X जमा Y बराबर 20 में Y का मान प्रतिस्थाफित करने पर हमें X जमा 5 बराबर 20 प्राप्त होगा दोनों पक्षों से 5 खटाने पर हमें X बराबर 15 प्राप्त होगा समीकरण युग्म का हल X बराबर 15 और Y बराबर 5 होगा वस्तता 15 जमा 5 बराबर 20 और 15 घटा 5 बराबर 10 प्राप्थ होगा विलोपन विथी प्रतिस्थापन विथी से आप परीचित हैं दूसरी विथी को विलोपन विथी या योग या वैवकलन विथी कहते हैं समीकरणों को हल करने की इस विथी में एक चरको योग या वैवकलन द्वारा समीकरण से विलोपित किया जाता है जब आप दो समीकरणों का योग करते हैं तो आप मुलता उनके सभी भागों का योग करते हैं मान लीजिए कि आपके पास समीकरण है 4X जमा 5Y बराबर 14 घटा 4X घटा 3Y बराबर घटा 10 दोनों के योग से हमें 2Y बराबर 4 पराप्त होता है जैसा कि आप देख सकते हैं 4X और घटा 4X परस पर समाप्त हो गए इसलिए X चर विलोपित हो गया जिसके परिडाम सो रूप समीकरण में केवल एक चर यानि Y शेश रह गया और अब समीकरण को हल किया जा सकता है हल करने पर हमें Y परापर दो पराप्त होता है अब आपके पास Y का एक मान है अतहाँ आपको X के लिए एक मान ग्याद करना है इसके लिए किसी भी मूल समीकरण में Y का मान प्रतिस्थापित कर दीजिए और X ग्याद कर लीजिए इस समीकरण में Y का मान दो प्रतिस्थापित करने पर हमें X का मान एक प्राप्थ होगा इन दोनों समीकरणों के लिए आपका हल एक और दो है मान लीजिए कि दो समीकरण इस प्रकार है दो चरों X और Y के रहकिक समीकरण युग्म है जहां A1 बटे A2 परापर नहीं है B1 बटे B2 के यानि A1, B2 घटा A2, B1 बरापर नहीं है शोने के तो इस समीकरण युग्म का एक अज़ुतिय हल होता है जो निम्न प्रकार है वज्र गुणन का उधारण वज्र गुणन विधी से हल युग्म प्राप्त कीजिए X जमावाई बरापर 6 X घटा Y बरापर घटा 2 हल दिये गए समीकरण है X जमावाई बरापर 6 इस से प्राप्त होता है X जमावाई घटा 6 बरापर 0 और दूसरा है X घटा Y बरापर घटा 2 इस से प्राप्त होता है X घटा Y जमादो बरापर 0 हम देख सकते हैं A1 बरापर 1 B1 बरापर 1 C1 बरापर घटा 6 A2 बरापर 1 B2 बरापर घटा 1 C2 बरापर 2 है हल X और Y दिये गए है X बरापर B1 C2 घटा B2 C1 बटे A1 B2 घटा A2 B1 अता हल करने पर हमें X बरापर 2 प्राप्त होगा Y बरापर C1 A2 घटा C2 A1 बटे A1 B2 घटा A2 B1 हल करने पर हमें Y बरापर 4 प्राप्त होगा अता हल 2 और 4 है दो चरों के रहखिक समिकरणों के युक्म में बदले जा सकने वाले समिकरण ऐसे कई समिकरण हैं जो रहखिक नहीं होते लेकिन जिन हैं मामूली प्रतिस्थापन से दो चरों के रहखिक समिकरण के युक्म में बदला जा सकता है आईए निमने लिखित उधारण हल करें हल मान लें ए बराबर एक बटे एक्स और बी बराबर एक बटे वाई तब ए बटे दो जमा बी बटे तीन बराबर दो या तीन ए जमा दो बी बराबर बारा होगा इसे समिकरण तीन से चिन्नित करें और ए बटे तीन जमा बी बटे दो बराबर तेरा बटे छे या दो A जमा तीन B बराबर तेरा होगा, इसे समीकरण चार से चिन्हित कीजिए. इन समीकरण को हल करने के पश्चाथ हमें A बराबर तो और B बराबर तीन प्राप्त होगा, चुँकि A बराबर एक बटे X है, इसलिए X बराबर एक बटे दो होगा, और B बराबर एक बटे Y है, तो Y बराबर एक बटे तीन होगा, यह दिये गए समीकरणों के हल हैं. क्या आप चानते हैं? सारांश आईए हमने जो कुसी का है उसे संग्शेप में दोहराएं दो जरों में दो रैखिक सम्मिकरण एक रैखिक सम्मिकरण का युग्म कहलाता है एक रैखिक सम्मिकरण युग्म का सबसे व्यापक रूप इस प्रकार है जहां A1, A2, B1, B2, C1, C2 एसी वास्तविक संख्याएं हैं कि A1 वर्ग जमां, B1 वर्ग 0 के पराबन नहीं है एक रैखिक सम्मिकरण युग्म को ग्राफिय रूप में निरुपित किया जा सकता है और हल ग्राफिय विधी द्वारा तथा बीज गणितिय विधी द्वारा दोनों प्रकार से किया जा सकता है ग्राफिय विधी, दो चरों में एक रहखिक समिकरण युग्म का ग्राफ दो रेखाएं निरुपित करता है यदी रेखाएं एक बिंदू पर प्रतिछेत करती हैं, तो वह बिंदू दोनों समिकरणों का अधुतिय हल होता है इस इस्थिति में समिकरण युक्म संगत होता है यदी रेखाएं संपाती हैं, तो उनके आपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं रेखा पर इस्थित प्रतेक बिंदू हल होता है इस इस्थिती में समीकरण युग्म आश्रित यानी संगत होता है यदि रेखाएं समानतर हैं तो समीकरण युग्म का कोई हल नहीं होता है इस इस्थिती में समीकरण युग्म असंगत होता है बीज गणितिय विधी हमने एक रहखिक समय करण युग्म के हल को ग्याद करने के लिए निम्र विधियों की चर्चा की है प्रतिस्थापन विधी, विलोपन विधी और वज्र गुणन विधी युदि दिये गए रहखिक समय करण एक एक जमा बी एक वाई जमा सी एक बराबर शुन है और एदो एक्स जमा बी दो वाई जमा सी दो बराबर शुन है ये एक रहखिक समय करण युग्म को प्रताशित करते हैं तो निम्र स्थितियां उत्पन हो सकती है